हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे हम OI BUILDUP को देख के ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। यानी OPEN INTEREST का जो बिल्डअप होता है वो हमें काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता है, उसके बारे में आगे डिटेल से बात करेंगे और उसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में और इवन इंट्राडे में भी काफ़ी हद तक ट्रेडिंग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, चलिए उसको हम डिटेल से सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका अदानी पोर्ट्स का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे हम आसानी से क्या कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं और हम OI BUILDUP की भी मदद लेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें देखना है कि OI BUILDUP होता क्या है, यानी OPEN INTEREST BUILDUP होता क्या है। तो OPEN INTEREST BUILDUP को समझते हुए आप ये फाइंड कर सकते हैं कि मार्केट में अभी बायर्स हैं या फिर सेलर्स हैं। इसके साथ साथ जो बायर्स हैं वो बाई कर रहे हैं या फिर सेल कर रहे हैं और जो सेलर्स हैं वो आपका बाई करें या फिर सेल करें, क्योंकि सेल करने वाले भी बाई कर सकते हैं और बाई करने वाले भी सेल कर सकते हैं। यानी यहाँ पे हम डायरेक्टली क्या पता कर सकते हैं कि आपका लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है या फिर आपका शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है। एट द सेम टाइम यहाँ पे आपका शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, यानी जो लोग शॉर्ट किए थे वो प्रॉफिट बुक करें, या फिर हमें लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिला, यानी जिन लोगों ने बाई किया था वो यहाँ पे निकल रहे हैं। इन सारे के बारे में डिटेल और एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन राइट टाइम पे, इंफॉर्मेशन अगर हमें लेट मिलता है तो कोई फायदा नहीं है, इंफॉर्मेशन हमें राइट टाइम पे मिलना चाहिए, तभी हम इसका फायदा उठा सकते हैं। और ये सारा इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलता है, ये सारा इंफॉर्मेशन हमें मिलता है OI BUILDUP के बेसिस पे। तो चलिए आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि OI BUILDUP हमें बहुत सारे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जिसके बेसिस पे हम इंट्राडे ऑप्शंस, फ्यूचर्स कहीं पे भी आसानी से ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो हम OI BUILDUP की मदद लेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें चार्ट पे देखना होगा क्या, एक क्रूशियल और एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना होगा। अगर हम अदानी पोर्ट्स के चार्ट को देखें, आज यानी यहाँ पे हम 18 अक्टूबर 2022 की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो प्राइस आपका ओपन हुआ था 790 के करीब ओपन हुआ था, और जब हमने यहाँ पे देखा तो एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल है जो कि आपका 800, ये आपका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ एक आपका साइकोलॉजिकल लेवल भी है और आपका एक ऑप्शंस बैरियर लेवल है। मतलब तीन चीज है, पहला रेजिस्टेंस लेवल है, दूसरा आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तीसरा एक आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल भी है। तो तीन तीन चीज यहाँ पे है, मतलब ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग लेवल है और जैसे ही इसको अगर ब्रेक किया ब्रेक कैसे करेगा वो हम बाद में बात करेंगे। अगर इसको ब्रेक किया तो जबरदस्त अपसाइड मूव दिखाएगा, नहीं ब्रेक किया तो फिर यहाँ से हमें जबरदस्त रिवर्सल देखने को मिलेगा। तो जब प्राइस इसके करीब आएगा तो हम OI BUILDUP देखेंगे। अगर वहां पे बायर्स का एंट्री हो रहा है और बायर्स में स्ट्रेंथ है, that means तो ये लेवल ब्रेक होगा। अगर इसके करीब आता है और वहां पे अगर सेलर्स एक्टिव हो जाते हैं, सेलर्स में स्ट्रेंथ दिखता है, मतलब रिवर्सल लेगा, तो हम दोनों साइड के TRADE के लिए तैयार रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए इनिशियल में प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ था और ये आपका 800 करीब आया कब है, 800 करीब जो आया है वो आपका 10 AM के आसपास ये 800 के करीब आया है। तो हम देखते हैं कि 10 बजे के आसपास OPEN INTEREST BUILDUP कैसा था और उससे पहले भी OPEN INTEREST BUILDUP हमें क्या बता रहा, बायर्स का दबदबा है या फिर सेलर्स का दबदबा है। और ये चीज़ हम देख कहाँ पे सकते हैं, OPEN INTEREST BUILDUP के बारे में जो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा वो मिलेगा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे। यहाँ पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। आपको बस क्या करना है, फ्यूचर्स वाले चार्ट को ऐड करना है। जैसे हम अदानी पोर्ट्स के अक्टूबर फ्यूचर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा और यहाँ पे आपको 15 मिनट बिल्डअप पे जाना है। जब आप यहाँ पे 15 मिनट बिल्डअप पे आएंगे तो आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉर्निंग से ही क्या हो रहा है, लॉन्ग बिल्डअप हो रहा, फिर छोटा सा लॉन्ग अनवाइंडिंग हुआ जिसका इंपैक्ट चार्ट पे हमें थोड़ा बहुत देखने को मिला। फिर 9:45 से यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा, लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल रहा। मतलब आज अदानी पोर्ट में स्टार्टिंग से ही किसका दबदबा था, बायर्स का दबदबा था। और जब प्राइस आपका 10 AM के करीब यानी 800 के क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल करीब आया तो वहां पे भी कौन एंट्री किया था, बायर्स से एंट्री किया था। मतलब हम इस बेसिस पे देख सकते हैं कि क्या है कि यहाँ पे बायर्स का दबदबा है, यानी ये जो 800 का रेजिस्टेंस लेवल है ये आसानी से ब्रेक हो सकता है। तो ये काफ़ी क्रूशियल डेटा है और ये डेटा आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये डेटा चाहिए तो धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ये आसानी से अवेलेबल है। धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account ओपन नहीं है तो, और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आपके पास पहले से ही धन का ट्रेडिंग और Demat account है तो आपको फ्यूचर का चार्ट ओपन करना और यहाँ पे आपको 15 मिनट बिल्डअप पे आना और यहाँ पे आपको लाइव मार्केट में डेटा अपडेट होता हुआ दिख जाएगा और इस डेटा की मदद से आप अपने TRADE के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं और धन में ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना भी फ्री है। तो आपको विदाउट एक कोई एक्स्ट्रा चार्ज पे किए हुए ये सारा डेटा मिल रहा है, तो आप ट्रेडिंग अकाउंट जरूर ओपन कर लीजिए अगर आप इस डेटा का एक्सेस चाहते हैं तो। अब हम चार्ट पे आते हैं। हमने देख लिया कि क्या था यहाँ पे कि हमें क्लियर कट इंडिकेशंस मिल रहा था कि 800 के लेवल पे बिल्डअप हुआ है, बायर्स का एंट्री हुआ है। मतलब अब यहाँ पे 800 के लेवल का ब्रेक होने का इंतजार करेंगे और जैसे ही यहाँ पे 800 का लेवल ब्रेक हुआ है, ये कैंडल ब्रेक किया, तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। 801 या फिर 802 के आसपास हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ क्लियर कट एंट्री लेंगे। और यहाँ से हम पहला टारगेट प्राइस 810 करीब रखेंगे, यानी हम 8 से 10 पॉइंट यानी 810 से 812 के आसपास अपना टारगेट प्राइस बुक करेंगे। यानी पहला जो टारगेट प्राइस हमारा 10 पॉइंट का टारगेट प्राइस यहाँ पे हम रखेंगे। और स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस यहाँ पे हम 799 या फिर 798, यानी लगभग हम 3 से 4 पॉइंट का यहाँ पे हमारा एसएल बन जाएगा और टारगेट प्राइस 10 पॉइंट का बन जाएगा। यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही मूव करता हुआ दिख रहा है। टू एक्स से ज़्यादा रिवॉर्ड हमें मिलता हुआ दिख रहा है और रिस्क भी काफ़ी कम है। तो ये ट्रेड हम इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहो तो फ्यूचर्स में बाई कर सकते हो, साथ ही साथ ऑप्शंस में भी TRADE किया जा सकता है। ऑप्शंस में जो यहाँ पे हमें TRADE करना होगा वो 800 जो कि आपका स्लाइटली इन द मनी होगा, इसके कॉल ऑप्शंस को हम बाई करना प्रेफर करेंगे। और कॉल ऑप्शंस कब बाई करेंगे टाइम देख लीजिए, लगभग हम टेन फाइव से टेन टेन ए एम के आसपास हम क्या करेंगे, कॉल ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं कॉल ऑप्शंस में, अदानी पोर्ट्स के 800 के कॉल ऑप्शंस पे आ गए। और यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो टेन फाइव के आसपास लेंगे, देखिए 21 के करीब है। और अगर हम थोड़ा लेट भी एंट्री लेते हैं तो मैक्सिमम 22 के आसपास एंट्री ले लेते हैं। तो 22 के आसपास यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। और हमें फ्यूचर्स में जो प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा, जो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस था वो क्या था आपका 10 पॉइंट के आसपास फर्स्ट टारगेट प्राइस था। तो उसके बेसिस पे यहाँ पे अगर हम ट्रेड इनिशिएट करते हैं तो यहाँ पे भी लगभग हम 5 टू 6 पॉइंट का प्रॉफिट रखेंगे, क्योंकि फ्यूचर्स में जितना प्रॉफिट मिलता है उसका 50 टू 60% आपको प्रॉफिट कहाँ से मिलेगा, ऑप्शन से मिलेगा। तो उसी के हिसाब से यहाँ पे हमें अपना टारगेट प्राइस सेट करना है। आप इस तरीके से टारगेट प्राइस सेट नहीं कर सकते कि फ्यूचर्स में 10 पॉइंट मिल रहा है तो हमें ऑप्शंस में भी 10 पॉइंट मिलना चाहिए, ऐसा नहीं होता है। आपको इसका लगभग 50 टू 60% रख सकते हैं। 10 पॉइंट मिल रहा है तो 5 से 6 पॉइंट का टारगेट रखेंगे। 22 पे एंट्री करें तो मैक्सिमम हम क्या करेंगे, 27 से 28 हमारा ऑप्शंस में टारगेट प्राइस होगा। और इसका लॉट साइज भी लगभग आपका 1250 के करीब है, तो प्रॉफिट आपको अच्छा खासा मिलता हुआ दिख जाएगा। और ऑल द वे देखिए प्राइस आपका ऊपर गया है और यहाँ पे जो आपका हाई टच किया है 2875 का हाई टच किया, यानी 29 के करीब गया। और जो भी हमारा टारगेट प्राइस था सारा का सारा टारगेट प्राइस आपका हिट हो गया है। तो यहाँ पे हमने जो अपना ट्रेड सेटअप तैयार किया है वो किस बेसिस पे ट्रेड सेटअप तैयार किया है, हमने यहाँ पे OPEN INTEREST BUILDUP का हेल्प लिया है। और वो भी हमने हेल्प कब लिया, सबसे पहले हमने कैंडलस्टिक पैटर्न को देखा, चार्ट को हमने देखा, और जब चार्ट आपका क्या दिखा रहा है, एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल के करीब आया, तो हमने क्या देखा कि रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होगा या नहीं होगा। अगर बाई चांस प्राइस आपका 800 के करीब आ गया, अगर यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा था, लॉन्ग बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा था, लेकिन अगर यहाँ पे आपका शॉर्ट बिल्डअप होता, यानी अगर यहाँ पे सेलर्स का एंट्री होता तो क्या होता, 800 का लेवल ब्रेक नहीं होता, और जैसे ही यहाँ पे आपका एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनता और यहाँ से रिवर्सल स्टार्ट करता, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ भी एंट्री ले सकते थे और वापस से आज का जो लोएस्ट पॉइंट था 790 के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते थे। और ऑप्शंस में अगर हम यहाँ पे TRADE करते हैं तो यहाँ पे हम 800 के कॉल ऑप्शंस के जगह पे 800 के पुट ऑप्शंस को हम बाइंग करना प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दोनों साइड का TRADE बनता था, किसी भी तरफ मार्केट जाता तो एटलीस्ट 10 से 12 पॉइंट का मूव जरूर दिखाता और उस बेसिस पे हम TRADE इनिशिएट कर सकते थे। तो इस तरह का सिचुएशन आपको जब भी मिले, कोई क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल या फिर सपोर्ट लेवल के करीब प्राइस आता है, और ये काम सपोर्ट लेवल करीब भी हो सकता है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो सपोर्ट या स्ट्रॉन्ग ब्रेक होगा या नहीं होगा, उसके बेसिस पे हम कैसे TRADE इनिशिएट कर सकते हैं। तो वहां पे आपको हेल्प कौन करेगा, OI यानी OPEN INTEREST BUILDUP आपका हेल्प करने वाला है। OPEN INTEREST BUILDUP आपको बता देगा कि यहाँ पे जो बायर्स हैं या फिर सेलर्स हैं, और जो बायर्स हैं वो बाई कर रहे हैं या फिर उनका बाई करने का इरादा नहीं है, और उसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि कोई पार्टिकुलर सपोर्ट या रेजिस्टेंस ब्रेक होगा या नहीं होगा। उसके बेसिस पर आसानी से हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया कि OI BUILDUP के बारे में लाइव मार्केट में इंफॉर्मेशन आपको Dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से आसानी से मिल जाएगा। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इसी तरह के वीडियो रेगुलर बेसिस पे चाहिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि हम रेगुलर बेसिस पे इस तरह के वीडियो आपके लिए और भी लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।